आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Nitrogen, phosphorus and potassium are example of. पूछा गया है कि Nitrogen, phosphorus और potassium जो है वो किस चीज़ के एग्जाम्पल्स होते हैं। तो बेसिकली Nitrogen, potassium और phosphorus, phosphorus को यहाँ पे एनपीके के नाम से जाना जाता है। और ये तीनों जो हैं ये ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो कि बेसिकली क्या होता है कि as a soil nutrient use होते हैं। और सॉइल के न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करने में यही तीन एसेंशियल एलिमेंट्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। और इन तीनों को हम लोग इसी वजह से मैक्रो न्यूट्रिएंट के नाम से जानते हैं, क्योंकि हाई अमाउंट में इनका नेसेसिटी जो है वो सॉइल में ज़रूरी होता है, जिसके यूज से सॉइल का जो फर्टिलिटी होता है वो सॉइल का फर्टिलिटी बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। और हाई सॉइल फर्टिलिटी होने से यहाँ पे क्रॉप प्रोडक्शन जो है वो क्रॉप प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा हाईली यहाँ पे दिखाई देता है। तो इसी हिसाब से हम कह सकते हैं कि यहाँ पे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जो कि सेकंड ऑप्शन है ये करेक्ट होगा। और साथ ही साथ अगर फर्टिलाइजर्स का बात करें तो फर्टिलाइजर्स में इसके केमिकल सॉल्ट्स जो कि सॉल्ट्स ऑफ एनपीके होते हैं, यानी Nitrogen, phosphorus और potassium, इनके सॉल्ट्स को केमिकली बनाया जाता है और फिर क्या किया जाता है कि सॉइल में डाला जाता है, जिससे, जिसके लिए जो सॉइल का फर्टिलिटी है वो इंक्रीज हो जाए और क्रॉप प्रोडक्शन में सुधार आए। तो इसी हिसाब से हम कह सकते हैं कि जो सेकंड और थर्ड ऑप्शन है वही करेक्ट है, जिसके हिसाब से फोर्थ ऑप्शन को ही हम टिक कर लेंगे, जो कि बोथ बी एंड सी बोला गया है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि ट्रेस अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, यानी बहुत ही ज़्यादा स्मॉल अमाउंट में इनका ज़रूरत पड़ता है। तो ये इन ची-, तीनों में नहीं काउंट होते हैं। इंस्टेड जो कोबाल्ट होता है या फिर मैंगनीज होता है या फिर मैग्नीशियम होता है, इनको कहे जाते हैं। तो इसीलिए लास्ट ऑप्शन ही करेक्ट होगा और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।